हाई एवरीवान वेलकम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब लोग आई होप सही होंगे तो आज आप टाइटल देखके समझी गए होंगे कि मैं आपके सब किस प्रोडेक्ट का रिव्यू शेर करने वाली हूं चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो मैं आज आपके साथ एनवाइबे की स्किन डिफेंट सेरम की रिव्यू शेर करने वाली हूं तो चलो इसकी ऑटर पकेजिंग की बात कर लेते हैं तो इस तरह की कार्बोड पैकेजिंग में आती है इसके साथ एक ड्रॉप मिलता है जो की काच की है तो चलो मैं आपको बता देती हूं यह क्या काम करता है और इसे कैसे यूज करना है तो इसमें Salicylic Acid है जो Eacne को Reduce करता है देत इसकीं सैल्स को हटाता है I know यह एक लिक्वीड है बट यह आपके एक स्क्रब का भी काम करता है और इसमें एक Tea Tree Oil है, यह एक Antibacterial है तो आपको पता ही होगा यह Eacne और Pimple को हटाने में मदद करता है इसमें papaya extracts है जो एक moisturizer का काम करता है यह एक antioxidant होता है जो की आपकी skin को rejuvenate करता है young looking skin देने में मदद करता है यानि कि आपकी जो fine lines है wrinkles है उसे हटाता है तो इसे मैं personally कैसे use करती हूँ तो मैं आपको बता देती हूँ सबसे first बात यह मैं oily skin वालों को recommend करूँगी यह dry skin और combination skin के लिए नहीं है यह oily skin वालों के लिए best product है तो यह मैं जिस तरह use करती हूँ मैं इसे दिन में यह दो या तीन वार use नहीं करनी है यह दिन में एक ही बार use करनी है जो night time पे और इसे use करने से पहले अच्छे से अपना face wash कर लीजे इसकी दो तीन drop लेके अपने face on night पे अच्छी तरह से अपलाई कीजिए इसे 30 से 60 second के लिए आपको massage करना है हाँ इसे अपने under eyes area में नहीं लगाना है उसे बचाया है और मैं अपना personal experience बताती है friends मैं इसे night time पे यूज करती हूँ इससे पहले मैं face wash के बाद toner apply करती हूँ मैं जो toner apply करती हूँ मैं उसका link आपको description box में दे दूँगी आप उस video को जाके check out कर सकते हो तो मैं toner apply करती हूँ toner के बाद मैं ये serum यूज करती हूँ तो ये आपकी face को बहुत ही ज़्यादा glow देता है और आपकी जो pimples वगएरा के जो marks रह जाते है थोड़ा बहुत दाग तो उसे भी हटाने में काफी हद तक मदद करता है और इसकी जो price है for 175 है इसकी 2 साल की self life है और इसकी जो quantity है वो 10 ml की है तो गाइस अगर आपको मेरा ये review पसंद आया हो तो please मेरे चैनल को like कीजिए अपने friends family के साथ share कीजिए और subscribe कीजिए Thank you